Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताऊंगा एडोब photoshop seven point zero में इजीली शॉर्टकट तरीके से कैसे passport size photo रेडी कर सकते हैं एंड उसे प्रिंट करके भी दिखाऊंगा। सबसे पहले हम photoshop एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। Then file में जाके अपनी इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से इमेज को क्रॉप करेंगे। यहाँ पे क्लिक करें। आप इसे अपनी साइज़ के हिसाब से सेट कर लीजिए। मैं इसे ए फोर पेज में प्रिंट करने वाला हूँ तो ए साइज़ रिकमेंड करता हूँ। पिक्सल सेंटीमीटर में तो हंड्रेड रखे एंड इंचेस में थ्री हंड्रेड कर दीजिए। साइज़ को सिलेक्ट करके बराबर एंटर प्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा। passport size फ़ोटोज़ में हम कंधे का वहाँ से क्रॉप करते हैं। अब हम थोड़ा इमेज की लाइट को एडजस्ट करेंगे। आप यहाँ से कर्व ओपन कर सकते हैं या तो आप simply control plus M press करके कर्व ओपन कर सकते हैं। फाइल पे जाके न्यू पेज ओपन कर लेंगे एंड प्रीसेट साइज़ में ए फोर सिलेक्ट कर लेंगे। अब इमेज को ड्रैग करके लेके आ जाएंगे पेज पे और डुप्लीकेट करने के लिए कंट्रोल प्लस ऑल्ट को प्रेस करके ड्रैग करके करेंगे। इमेज को ड्रैग करके पेज पे लेके आके एक एक करके इसे ए फोर साइज़ में सेट कर लीजिए प्रिंट करने का हिसाब से। आप मार्जिन का यूज़ कर सकते हैं इसे स्ट्रेट लाइन में बनाने के लिए।
अब हमारी इमेज में बॉर्डर देने के लिए सिंपली एडिट पे जाके स्ट्रोक्स में जाएंगे, विड्थ पे थ्री पिक्स रखेंगे और कलर पे और कलर ब्लैक सिलेक्ट करेंगे। अब इसे कंट्रोल प्लस पी प्रेस करके प्रिंट कर लेंगे और अपने प्रिंटर को सिलेक्ट करके पेपर में प्रीमियम ग्लॉसी और स्टैंडर्ड से हाई कर देंगे, ओके करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा प्रिंटिंग शुरू हो चुका है। मैं प्रिंटिंग के लिए Epson L one three zero printer का यूज़ करता हूँ। प्रिंटर की रिव्यू की लिंक मैंने दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, आप उसे देख लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।